नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की D3 Week 60 के कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है D3 Week 60 के कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और D3 Week कैपसूल की वज़से क्या साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि D3 Week Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. D3 Week एक ब्रैंड नेम है. D3 Week Capsule के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन कॉलेकलसिफेरॉल 60,000 इंडिनाशनल यूनित होता है. विटामिन D3 को कॉलेकलसिफेरॉल के नाम से भी जाना जाता है. D3 Week Capsule का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है. विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है. शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज दातों से चैल्शियुम लेने स्टिन लेनी से भीक्ष्चरा हो जाती है। कैल्शियम और विटामिन D की कमी की वजह से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड़ियों और जोड़ों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा औस्टियोमालेसिया होने पर मेरी हो जाती है और ओस्टियो मालेसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लि इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और कैल्शियम की डॉप्स दे सकता है। दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में D3 वीक कैपसूल को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में D3 वीक कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को D3-week capsule को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा डोज में D3-week capsule को लेने की वजह से शरीर में vitamin D और calcium का स्तर अधिक हो सकता है. शरीर में vitamin D और calcium का स्तर ज्यादा होना भी नुक्सान दायक होता है. अब हम दिस्कस करेंगे की D3-week capsule को कैसे लेना recommended होता है. D3-week capsule को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. लेकिन D3 Week Capsule को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. D3 Week Capsule को सप्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 8 सप्ताह तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। और 8 सप्ताह बाद Dr. D3 Week Capsule को महीने में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 6 महीने तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। D3 Week Capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको D3 Week Capsule को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि D3 Week Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। D3 Week Capsule को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाच करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन D को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए D3 Week Capsule को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका D3 Week Capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।